नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S K job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज के ताज़ा अपडेट। दोस्तों data entry operator jobs in Haryana, ठीक है जी। तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको Haryana के अंदर निकली हुई data entry operator और वेरियस वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। क्या आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, क्या आपकी पर मंथ सैलरी रहेगी और फॉर्म को आप किस तरह से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और क्या आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है, ठीक है जी। इसको हम ऑप्शन नोटिफिकेशन के साथ में चेक करेंगे। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों बिना समय वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं उनकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो T H S T I, ठीक है जी, ट्रांसलेशन स्वास्थ्य विज्ञान व प्रौद्योगिकी संस्थान। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हो गुरुग्राम एक्सप्रेसवे फरीदाबाद की ये एडवर्टाइजमेंट आई हुई है। यहाँ पे आप रिक्रूटमेंट देख सकते हो। यहाँ पे ये आपके पब्लिश हुई सत्रह फरवरी दो हज़ार बाईस को, पर इसमें कुछ अपडेशन की गई है। तो वो क्या अपडेशन थी इसके बारे में डिटेल से चेक कर लेते हैं। तो ये आपके प्रोजेक्ट के तहत आपकी रिक्रूटमेंट रहेगी। और यहाँ पे हम बात करेंगे अब आपकी क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस और क्या अदर डिटेल आपसे मांगी गई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके पोस्ट का नाम दिया है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की, टोटल आपकी वन पोस्ट है। PhD degree any branch of life science from a recognise university, ठीक है जी। आपकी पीएचडी किसी भी स्ट्रीम से कंप्लीट हुई होनी चाहिए। और जॉब्स की प्रोफाइल की और एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो basic knowledge of microbiology, molecular biology, preference will be given if any experience of, ये इसमें देख सकते हो जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है। सैलरी की बात करें तो आपके पचपन हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी और आपको पैंतीस साल आपकी एज लिमिट है। प्रोजेक्ट कोड जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे ऑनलाइन तो प्रोजेक्ट कोड जीरो थ्री आपको वहाँ पे मेंशन करना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में और में दे रखा है या फिर आपके पास एमएससी डिग्री हो एनी ब्रांच से of life science with three year post qualification experience, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, आप अप्लाई कर सकते हो। तो फर्स्ट पोस्ट के लिए आप देख सकते हो पचपन हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी। सेकंड हम बात करें computer programmer group grade B की, वन पोस्ट है, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी सैलरी है। एज आपकी थर्टी तीस साल मांगेगी है और प्रोजेक्ट कोड आपका फर्स्ट रहेगा।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो master degree in computer application, information technology, computer science और इसके इक्विवेलेंट होनी चाहिए। अगर आपके पास फर्स्ट वाली नहीं है तो BE BTech in computer engineering, computer science से और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है जी। ये आपका वर्किंग के बारे में बता रखा है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट पोस्ट का नाम आपका प्रोजेक्ट टेक्निकल ऑफिसर की वन पोस्ट है, बत्तीस हज़ार रुपये आपको सैलरी रहेगी, तीस साल आपकी एज लिमिट है, प्रोजेक्ट कोड आपका जीरो फोर रहेगा, ठीक है जी। इसके लिए आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है bachelor degree in any discipline, ठीक है जी। बैचलर डिग्री आपने आर्ट, कॉमर्स, साइंस से किसी भी स्ट्रीम से कर रखी हो और ओके फाइव ईयर आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का, साउंड नॉलेज ऑफ फाइनेंस या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट का। यदि आपके पास फर्स्ट वाली एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं है तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास एनी डिसिप्लिन और टू दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का, ठीक है जी। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट पोस्ट आपकी है ये data entry operator की, जिसमें आपके टोटल तीन पोस्ट हैं। इकतीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, तीस साल आपकी एज लिमिट है इसमें। प्रोजेक्ट कोड आपका one two five one two five दे रखा है, ठीक है जी। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो graduate degree in computer science, information science, computer application from a recognise university, ठीक है। फर्स्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन ये है। यदि आपके पास फर्स्ट वाली नहीं है तो सेकंड आपकी ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होनी चाहिए any stream science, commerce, arts से, और आपके पास वन ईयर पीजी एक्सपीरियंस होना चाहिए डाटा मैनेजमेंट का, ठीक है जी। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट फिफ्थ नंबर पे आपकी एडवर्टाइजमेंट वैकेंसी है, पोस्ट है लेबोरेटरी असिस्टेंट की वन पोस्ट है, बीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ सैलरी है, प्लस में एच आर ए है। इसमें आपके फिफ्टी पचास साल आपकी एज लिमिट मांगी गई है। बैचलर ऑफ साइंस और इक्विवेलेंट कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये आपका रहेगा पोस्ट कोड नंबर दो रहेगा, ठीक है जी। अब बात करते हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लास्ट डेट क्या है, तो सात मार्च दो हज़ार बाईस इस फॉर्म को अप्लाई करने के लास्ट डेट इसमें दे रखी है। अब बात करते हैं इसमें कुछ टर्म एंड कंडीशंस दे रखे हैं, तो ये आप इसको फॉर्म को अप्लाई करने से पहले अच्छी तरह से रीड कर लीजिएगा, ठीक है जी। इसके अंदर यदि आपके पास कंप्लीट एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है, तो ही इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है जी, वरना आपका पैसे और टाइम वेस्ट हो जाएगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। एज लिमिट आपको मैं ऊपर बता रखी है, पर आपको हरियाणा से तो आपको एस सी एस टी को पाँच साल की छूट है और ओ बी सी को तीन साल की छूट दे रखी है, और यह दर आप दे सकते हैं। इसके अंदर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपकी इसमें दी हुई है।
अब बात करते हैं फॉर्म को आप किस तरह से अप्लाई करेंगे, how to apply. तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले अपने आपके जो डॉक्यूमेंट है उसको स्कैन करके आपको रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास सॉफ्ट कॉपी होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो और सिग्नेचर की। उसके बाद में आपके पास एक अच्छा सा सीवी यानी कि रिज्यूम बना हुआ होना चाहिए। उसके बाद में आपका दसवीं के मार्कशीट, प्लस टू की ग्रेजुएशन, जो भी आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन पोस्ट के अनुसार मांगी गई थी वो आपके पास कंप्लीट होनी चाहिए, इसको स्कैन किया होना चाहिए। फिर उसके बाद आप किस तरह से अप्लाई करेंगे, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे W W W dot T H S T I dot R E S dot in oblique career, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, जहां से आप इसको डायरेक्ट क्लिक करके फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। ठीक है जी, तो ये उनका डायरेक्ट लिंक रहेगा, ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जा कर के आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और जो आपके फ़ीस है वो आप debit card, credit card, internet banking के थ्रू सबमिट करवाएंगे। ठीक है जी, तो बात कर लेते हैं आपकी कितनी फ़ीस रहने वाली है। अनरिजर्व कैटेगरी यानी कि you are, general, O B C, E W S की दो सौ छत्तीस रुपये फ़ीस रहेगी। S C, S T, women और फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट की एक सौ अठारह रुपये फ़ीस रखी गई है। ठीक है जी, और ये अदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन और कुछ मेंशन कर रखा तो आप इसको अच्छी तरह से रीड करके फिर ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। ठीक है जी, तो यहाँ पे देख सकते हो आपके Haryana के अंदर वेरियस वैकेंसीज आई हुई है, जिसके अंदर आपकी इक्कीस हज़ार पाँच सौ से आपकी स्टार्टिंग है सैलरी की और लास्ट पचपन हज़ार रुपये तक आपकी पर मंथ सैलरी रहने वाली है। ठीक है जी, तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें जिससे कि वो भी फॉर्म को अप्लाई कर सके। ठीक है जी, और यदि आपको जॉब्स के रिगार्डिंग कोई क्यूरी है तो आप मेरे को Instagram ID S K job alert twenty twenty पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हो, जिसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। ठीक है जी, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।